बच्चों देखो, ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ, बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन, जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह है शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम है। डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है, जिसका नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतलियों के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वाधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा 9 से 10 के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा 11 एवं 12 के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छह से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में लेखा शास्त्र विषय में लेखांकन एक परिचय भाग दो। वे कक्षा 12 में इतिहास विषय में सिंधु घाटी सभ्यता।
प्यारे बच्चों, मैं आपको लेखा शास्त्र इलेवन क्लास का पार्ट वन चैप्टर लेखांकन एक परिचय पढ़ा रहा हूँ। इसका पार्ट वन आपने देख लिया होगा। अगर आप प्यारे बच्चों उस पार्ट वन को आपने नहीं देखा तो फटाफट से जाइए पार्ट वन की ओर और उसे देख कर आइए पार्ट टू की ओर। और जिन प्यारे बच्चों ने वो पार्ट वन देख लिया है, समझ लिया है, वो मेरे साथ बने रहिए इस पार्ट टू की ओर। मेरे प्यारे बच्चों, पार्ट वन में हमने पढ़ा था लेखांकन क्या है, लेखांकन की परिभाषा क्या है और लेखांकन का क्या इतिहास रहा है, लेखांकन कब से हमारे शुरू हमारे पास है, लेखांकन को हम कब से अपना रहे हैं, ये सारी जानकारी हमने पार्ट वन में पढ़ी। अब इस पार्ट में हम पढ़ेंगे लेखांकन की प्रकृति के बारे में। लेखांकन की प्रकृति आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न है जो एग्जाम में कई बार आपके अध्यापकों द्वारा आपसे पूछा जाता है। तो लेखांकन की प्रकृति, यहाँ पर हम चार बिंदुओं पे चर्चा करेंगे। पहला चर्चा आर्थिक घटना, दूसरा पहचान मापन अभिलेखन एवं संप्रेषण, तीसरा संगठन और चौथा सूचना से संबंधित उपयोगकर्ता। यानी यहाँ पर हमें इन चार बातों पर चर्चा करनी है जो प्रकृति को समर्पित है। सबसे पहले हम बात करते हैं आर्थिक घटना।
मेरे प्यारे बच्चों, मैंने आपको पहले पार्ट में भी बताया था कि लेखांकन में उन्हीं घटनाओं और लेन देनों को रिकॉर्ड किया जाता है, लिखा जाता है जो वित्तीय प्रकृति की हो। तो यहाँ पर भी लिखा हुआ है, व्यावसायिक संगठनों का संबंध आर्थिक घटनाओं से होता है। यानी कोई भी व्यापारिक संस्था जो काम करती है वो काम करती है अर्थ कमाने के लिए, लाभ कमाने के लिए। तो लाभ कमाने के लिए किया गया सारा कार्य क्या कहलाता है? आर्थिक घटना कहलाती है। और हम उन्हीं आर्थिक घटनाओं पर डिपेंड होते हैं व्यापारिक संस्थाओं के द्वारा। आर्थिक घटना से तात्पर्य किसी व्यवसायिक संगठन में होने वाले ऐसे आर्थिक लेन देन से जिसके परिणाम को मुद्रा में मापा जा सकता हो, यानी वह घटना जिसको आप मुद्रा में माप सकते हैं वह कहलाएगी घटना आपकी आर्थिक घटना। मैं आप लोगों को पहले भी बता चुका हूं कि आपकी मम्मा आपके लिए जो खाना बनाती है वो प्यारवश बनाती है, वो वहां पर आर्थिक घटना नहीं है क्योंकि उसके परिणाम को मुद्रा में माप नहीं सकते हैं। लेकिन मम्मा ने किसी रेस्टोरेंट के लिए जो खाना बनाया तो उसे मुद्रा में मापा जा सकता है क्योंकि उस काम के बदले उनको पैसा मिलेगा जो मुद्रा के रूप में ही मिलता है। यानी वो कार्य जो जिसके बदले में आपको मुद्रा प्राप्त होगी अभी या भविष्य में, वो आपकी घटना क्या कहलाती है? आर्थिक घटना। घटना से तात्पर्य यहाँ लेन देन से है। घटना आप किसको कहेंगे? लेन देन को। और लेन देन कितने व्यक्तियों के बीच में होता है? दो व्यक्तियों के बीच में। दो व्यक्तियों का होना आवश्यक है। एक प्राप्तकर्ता, प्राप्तकर्ता वह व्यक्ति होगा जो प्राप्त कर रहा है और दूसरा देने वाला। हम ऐसे भी कह सकते हैं, एक क्रेता खरीदने वाला और दूसरा विक्रेता यानी कि बेचने वाला। यानी दो व्यक्ति जब हमारे किसी लेन देन या किसी कार्य को पूरा करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं? घटना कहते हैं। लेकिन वो घटना आर्थिक घटना कब बन जाती है? जब उसके बदले में हमें कुछ मुद्रा या तो अभी वर्तमान में या भविष्य में प्राप्त होने वाली है। तो लेन देन को पूरा करने के लिए दो व्यक्तियों की आवश्यकता होती है, क्रेता और विक्रेता। क्रेता आप सभी जानते हैं जो खरीदने वाला है, और विक्रेता वह व्यक्ति जो बेचने वाला है। इन दो व्यक्तियों के बिना कभी भी घटना की पूर्ति नहीं हो सकती। ऐसे ही मैंने लिखा प्राप्तकर्ता और देने वाला। यदि कोई व्यक्ति पैसे देने वाला है तो जब तक कोई प्राप्तकर्ता व्यक्ति नहीं होगा तब तक लेन देन पूरा नहीं हो सकता। और लेन देन भी लेखांकन में कौन से लेन देन को लिखा जाता है जो आर्थिक हो, यानी ऐसी घटनाएँ जो अर्थ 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 यानी पैसे से संबंधित होती है, उन्हीं घटनाओं का लेखा लेखांकन में किया जाता है। अगली, पहचान करना, मापना, लेखा जोखा एवं संप्रेषण। हम इन चारों बिंदुओं पर अलग-अलग बात करने वाले हैं। पहचान, पहचान का मतलब होता है उसको जानना। इस अर्थ ये निर्धारित करना है कि किन लेन देनों का अभिलेखन किया जाए। देखिए, मैंने कहा कि केवल आर्थिक घटनाओं का ही लेखा लेखा पुस्तकों में किया जाता है। लेखा पुस्तकें जहां हमने व्यवसाय की समस्त क्रियाओं को लिखा है, व्यवसाय की क्रियाओं को दर्ज किया है, वो पुस्तकें लेखा पुस्तकें कहलाती है। तो हमें पहचानना क्या है? हमें पहचानना है कि लेखा पुस्तकों में हम कौन सी क्रियाओं का लेखा कर सकते हैं, अर्थात इनमें उन घटनाओं की पहचान करना, घटना लेन देन जिनका अभिलेखन किया जाना है। कौन सी घटनाओं का अभिलेखन हो सकता है मेरे प्यारे बच्चों? आर्थिक घटनाओं का, वित्तीय प्रकृति के लेन देनों का। तो सबसे पहला काम हमारा पहचानना है कि ऐसे कौन-कौन से व्यवहार हैं जो आर्थिक घटना से संबंधित हैं, जो वित्तीय प्रकृति के हैं। मम्मी का जो खाना बनाने का काम था हमारे लिए, वो आर्थिक घटना नहीं है, लेकिन अगर वही काम वो किसी टिफिन के लिए या किसी रेस्टोरेंट के लिए करती है तो वित्तीय प्रकृति का होगा। तो हमारा सबसे पहला काम है कि हम उस घटना या लेन देन को पहचानें कि ये घटना या लेन देन वित्तीय प्रकृति की है या नहीं। इसमें संगठन से संबंधित सभी क्रियाओं का अवलोकन कर, यानी उसको देखकर केवल उन्हीं क्रियाओं का चयन किया जाता है जो वित्तीय प्रकृति की है। यानी मैंने आप लोगों को पहले भी कहा है, केवल वित्तीय प्रकृति की घटनाओं का ही लेखा किया जाता है। इसलिए हम पहचानते हैं सबसे पहले कि कौन-कौन सी घटनाएं वित्तीय प्रकृति की है। अब मैं आपको एक और उदाहरण देना चाहूंगा। सुरेश नाम का एक व्यक्ति है। सुरेश नाम के व्यक्ति को हमने टाइपिस्ट के पद पर नियुक्त किया। मेरे प्यारे बच्चों, क्या यह आर्थिक घटना है?
नहीं है, ये आर्थिक घटना नहीं है, क्योंकि सुरेश को हमने अभी केवल टाइपिस्ट के पद के लिए नियुक्त किया है, उस व्यक्ति को हमने केवल टाइपिस्ट बनाया है, हमने कहीं पर भी उससे कोई पैसा ना तो दिया है और ना ही हम भविष्य में उसे कितना पैसा देंगे जिसकी हमें कोई जानकारी है। तो ये घटना भी हमारी आर्थिक घटना, जबकि यह घटना हमारे व्यवसाय के लिए महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण होने के बाद भी इस घटना को हम आर्थिक घटना नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पर किसी प्रकार की वित्त का अभी कोई प्राप्ति या भुगतान नहीं हो रहा है। चलिए, तो हमने क्या कहा कि केवल हमें सबसे पहले पहचानना होगा, हम पहचानेंगे कि उन्हीं घटनाओं का हम लेखा करते हैं जो वित्तीय प्रकृति की है। तो व्यवसाय के दिन प्रतिदिन के होने वाले सभी लेन देनों का हम अवलोकन करेंगे और उन्हीं लेन देनों का हम चयन करेंगे जो वित्तीय प्रकृति के हैं। अगला है मापन। मापन का अर्थ है कि मौद्रिक इकाई के द्वारा व्यावसायिक लेन देनों का वित्तीय प्रमापीकरण। मौद्रिक इकाई के द्वारा, मौद्रिक इकाई क्या होती है आपकी? रुपए या पैसे। हमारी भारतीय जो मुद्रा है वो रुपए या पैसे में ही व्यक्त की जाती है। तो हमने जो लेखांकन को पहचाना है, हमने जो लेन देन को अवलोकन करके पहचाना है कि वित्तीय प्रकृति का है, तो फिर हमें उसका मापन करना होता है मुद्रा की इकाई के रूप में, रुपए या पैसे के रूप में। कब वित्तीय प्रमापीकरण अनुमानों मौद्रिक आधार और रुपये और पैसों के अभिलेखन के लिए प्रयोग, यानी हम उसका प्रमापीकरण करते हैं कि इसे कितने रुपए और कितने पैसे की ये हमारा लेन देन हुआ है। यानी जो भी लेन देन हमने किया है उस लेन देन को हम मुद्रा की इकाई के रूप में प्रदर्शित करते हैं, व्यक्त करते हैं। मापन की इकाई के रूप में जैसे रुपए या पैसे, यानी हमने जिस लेन देन या घटना का चयन किया है जो वित्तीय प्रकृति की है, तो हम ये जांच करते हैं कि ये कितने रुपए या कितने पैसे की घटना घटित हुई है, यानी हमने जो लेन देन किया है उस लेन देन का मूल्य क्या है। अभिलेखन, अभिलेखन का मतलब होता है लिखना या लेखा जोखा करना। मेरे प्यारे बच्चों, अभिलेखन का मतलब होता है लिखना या लेखा जोखा करना। जब एक बार आर्थिक घटना की पहचान और मापन वित्तीय रूप में हो जाती है, मैंने आपको बताया कि सबसे पहली हमारी जो प्रक्रिया है वो है पहचानना। हमने सबसे पहले हमारे आर्थिक लेन देन को पहचाना, पहचानने के बाद उसे हमने वित्तीय रूप, मौद्रिक रूप में उसका हमने मापन किया। तो इन्हें मौद्रिक इकाइयों को में लेखा पुस्तकों में काल क्रमानुसार, काल क्रमानुसार का मतलब होता है काल क्रमानुसार, इसका मतलब होता है समय के आधार पर, यानी काल क्रमानुसार का मतलब होता है समय के आधार पर, यानी तिथिवार, day by day, January one, January to, January three अभिलिखित कर लिया जाता है। यानी जिन व्यवहारों को हमने सबसे पहले पहचाना कि ये वित्तीय प्रकृति के हैं, मौद्रिक प्रकृति के हैं, उसके बाद हम उसका मापन करते हैं मुद्रा की एक इकाई के रूप में, और मुद्रा की एक इकाई के रूप में हम मापन करने के बाद उसे काल क्रमानुसार समय के आधार पर उसको अभिलेखन यानी उसका लेखा जोखा कर लिया जाता है। अभिलेखन इस प्रकार से किया जाता है कि आवश्यक वित्तीय सूचनाओं को स्थापित परंपरा के अनुसार सारांश निकाला जा सके और जब भी आवश्यकता हो उसे उपलब्ध किया जा सके। हम जिन लेन देनों का लेखा करते हैं तो लेखा करने के बाद हमें उन लेन देनों का सारांश स्थापित करना होता है, सारांश बनाना होता है। सारांश का मतलब आप जानते हैं, छोटा करना। हम इसके बारे में पढ़ेंगे आगे, और ताकि हम आवश्यकता होने पर उनको उपलब्ध करवा सके। मैंने आप लोगों को पहले वीडियो में ही बोल दिया था पहले ही दिन कि आज के आधुनिक समय में केवल लेन देनों को लिखना ही लेखांकन नहीं है, बल्कि इच्छुक व्यक्ति और प्रबंधकों को सूचनाएं संप्रेषित करना भी आवश्यक है। तो यहाँ यही कहा गया है कि लेन देनों का लेखा इस प्रकार किया जाता है कि आवश्यक वित्तीय सूचनाओं को परंपरा के आधार पर सारांश निकाला जा सके और जब भी आवश्यकता हो उसे उपलब्ध किया जा सके। यानी जिन इच्छुक व्यक्तियों को उन सूचना की आवश्यकता है उन व्यक्तियों को सूचनाएं पहुंचाई जाए। अगले हम टॉपिक की ओर चलते हैं, संप्रेषण। संप्रेषण का मतलब मैंने पहले भी बताया था, सूचनाओं का आदान प्रदान, यानी सूचनाएं एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना क्या कहलाता है? संप्रेषण। आर्थिक घटना की सबसे पहले क्या की जाती है? पहचान की जाती है। उसके बाद क्या किया जाता है? उनका मापन किया जाता है। उसके बाद उनका अभिलेखन किया जाता है और उसके बाद आवश्यकता अनुसार प्रसंगानुकूल, यानी जैसी हमें आवश्यकता है उसके आधार पर क्या की जाती है? सूचनाएं तैयार की जाती है। तो आप लिख लें प्रसंगानुकूल आवश्यकता अनुसार, यानी आवश्यकता अनुसार सबसे पहले घटना का पहचान की जाती है, उसके बाद उसको मापन किया जाता है, मापन करने के बाद उसको मौद्रिक प्रकृति के लेन देन को अभिलेखन में लिखा जाता है और फिर आवश्यकता अनुसार सूचनाएँ तैयार होती है। हम इसका प्रबंधकों एवं दूसरे आंतरिक व बाह्य उपयोगकर्ताओं को एक विशिष्ट रूप में संप्रेषण होता है। संप्रेषण का मतलब सूचनाओं का आदान प्रदान। जब ये सूचनाएँ तैयार हो जाती हैं तो तैयार होने के बाद जिन व्यक्तियों को इनकी आवश्यकता है, जैसे कि प्रबंधक, जैसे कि आंतरिक और बाह्य उपयोगकर्ता। आंतरिक और बाह्य उपयोगकर्ता क्या होते हैं इसके बारे में हम जानेंगे। आंतरिक और बाह्य उपयोगकर्ताओं को ये सभी सूचनाएँ भेज दी जाती है। क्यों भेजी जाती है इसके बारे में आपको पहले ही बता चुका हूं कि वो लोग इन सूचनाओं के माध्यम से भविष्य के लिए योजनाएं तैयार कर सकें और निर्णय ले सकें। आगे हम बात करते हैं संगठन। संगठन से अभिप्राय किसी व्यावसायिक उद्यम से है जिनका उद्देश्य लाभ कमाना है। ऐसी कोई भी संस्था जिसका उद्देश्य लाभ कमाना है अथवा नहीं, बहुत सी ऐसी संस्थाएँ होती हैं मेरे प्यारे बच्चों जो लाभ कमाने के उद्देश्य से नहीं की जाती। Rajasthan सरकार भी आपके लिए ये फ्री एजुकेशन जो लाई है वो भी लाभ कमाने के उद्देश्य से नहीं है। तो संगठन से अभिप्राय किसी व्यवसायिक उद्यम से है जिसका उद्देश्य लाभ कमाना है अथवा नहीं, यानी कोई भी ऐसी इकाई, कोई भी ऐसी संस्था जिसका उद्देश्य लाभ कमाना हो भी सकता है और जिसका उद्देश्य लाभ कमाना नहीं है, वो सभी संस्थाएँ, व्यावसायिक संस्थाएँ क्या कहलाती हैं? संगठन कहलाती हैं। क्रियाओं के आकार, व्यवसाय के परिचालन स्तर के आधार पर ये कई प्रकार की हो सकती हैं। क्रियाओं के आधार, क्रियाओं के आधार से मतलब है क्रियाओं का आकार यानी उसका काम छोटा हो सकता है, छोटे स्तर पर वो कार्य कर रहा हो सकता है। व्यवसाय के परिचालन के स्तर, व्यवसाय के संचालन करना एक छोटे स्तर पर भी व्यवसाय का संचालन हो सकता है। जैसे आपके गली मोहल्ले में किराने वाले होते हैं, परचून वाले होते हैं, सब्जी वाले होते हैं, दूध वाले होते हैं, इनका स्तर छोटा होता है, एक, एक निश्चित लेवल पर काम करते हैं। और जैसे बड़े बड़े उद्योग है, टाटा, अंबानी, ये लोग एक बड़े स्तर पर काम कर रहे हैं। यानी व्यवसाय की क्रियाओं के आकार और परिचालन स्तर के आधार पर ये कई प्रकार की हो सकती है। सबसे पहले हम बात करें एकल स्वामित्व इकाई। एकल स्वामित्व इकाई क्या है? एकल स्वामित्व इकाई वह संस्था है जहां एक ही व्यापारी व्यापार करता है। जैसे आपके गली मोहल्ले में परचून की दुकान, आपके गली मोहल्ले में सब्जी की दुकान, आपके गली मोहल्ले में दूध की डेयरी, ये सभी वो संस्थाएं हैं जहां एक ही व्यापारी काम करता है। व्यापार में एक ही व्यक्ति के द्वारा पैसा लगाया जाता है, व्यापार से होने वाले लाभ को एक ही व्यक्ति बांटता है और एक ही व्यक्ति उस व्यापार में पैसा लगाता है, निर्णय लेता है और समस्त कार्य उस एक ही व्यक्ति के द्वारा किया जाते हैं, जो आप व्यवसाय प्रबंध में भी पढ़ेंगे। तो एकल स्वामित्व इकाई यानी जहां पर एक ही व्यक्ति के द्वारा संपूर्ण क्रियाएं की जाती है। साझेदारी फर्म, साझेदारी फर्म जहां दो से अधिक व्यक्ति होंगे, एक व्यक्ति नहीं, एक व्यक्ति एकल व्यापार, जहां दो या दो से अधिक व्यक्ति हो जाएंगे, न्यूनतम व्यक्ति दो और अधिकतम पचास व्यक्ति हो सकते हैं। अगर दो या पचास व्यक्ति तक अगर मिलकर व्यापारिक क्रियाओं का संचालन कर रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं, व्यापार में होने वाले लाभ हानि को बांट रहे हैं, तो क्या कहलाएगी? साझेदारी। सहकारी समिति या कंपनी, सहकारी समिति और कंपनी वह हो जाएगी जहां व्यक्तियों की संख्या निर्धारित नहीं है। एक अनलिमिटेड व्यक्ति मिलकर जब काम करते हैं तो सहकारी संपत्ति। स्थानीय निकाय, नगरपालिका या कोई भी अन्य संगठन हो सकता है। आकार के आधार पर, व्यवसाय के परिचालन के आधार पर ये जो संगठन है, इस संगठन के कई भी प्रकार हो सकते हैं। आपसे पूछा जाए संगठन के प्रकारों के नाम लिखिए तो आपके पास है एकल स्वामित्व इकाई, साझेदारी फर्म, सहकारी समिति या कंपनी, स्थानीय निकाय, नगरपालिका। ये कई ऐसे व्यावसायिक संस्थान हैं जिनका उद्देश्य लाभ कमाना हो भी सकता है नहीं भी। इन सभी संस्थाओं को हम क्या कहते हैं? संगठन। आगे चलें, सूचनाओं के इच्छुक उपयोगकर्ता। आप लोगों को ये वर्ड कई बार हमें पढ़ने को सुनने को मिला है। उपयोगकर्ता कौन होते हैं जिनके बारे में हम जानेंगे। लेखांकन का संबंध व्यवसाय की वित्तीय सूचना के संप्रेषण से है। यानी लेखांकन क्या है, मैंने पहले भी कहा है, हमारे पहले वीडियो में भी कहा, इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि लेखांकन आज के आधुनिक समय में केवल लेन देन का लेखा करना ही नहीं है, बल्कि उस लेन देन से प्राप्त सूचनाओं को उपयोगकर्ताओं तक पहुंचाना है। इसे व्यवसाय की भाषा भी कहा जाता है। आप इसे अंडरलाइन कर लें टू टाइम, ध्यान रहे स्टार भी लगा सकते हैं। पूछा जा सकता है व्यवसाय की भाषा किसे कहा गया है? सूचनाओं के संप्रेषण को। किसको कहा गया है? सूचना के संप्रेषण को व्यवसाय की भाषा कहा गया है। अनेक उपयोगकर्ताओं को महत्वपूर्ण निर्णय लेने के लिए वित्तीय सूचना की आवश्यकता होती है। इन उपयोगकर्ताओं को दो वर्गों में बांटा जाता है, एक आंतरिक उपयोगकर्ता, एक बाह्य उपयोगकर्ता। यानी वे व्यक्ति जिन्हें भविष्य के लिए योजनाएं बनानी है, भविष्य के लिए निर्णय लेना है, वे व्यक्ति उपयोगकर्ता होते हैं उन सूचनाओं के, जिन सूचनाओं को पढ़कर देखकर वो भविष्य के लिए योजना तैयार कर सकेंगे। ये दो प्रकार के होते हैं, आंतरिक और बाह्य। आंतरिक उपयोगकर्ता कौन होंगे? आंतरिक आंतरिक उपयोगकर्ता वे व्यक्ति होंगे जो व्यवसाय के अंदर, व्यवसाय संगठन के अंदर कार्यरत है, जो व्यवसाय में है, वो लोग होंगे आंतरिक उपयोगकर्ता। यहाँ दो व्यक्ति आते हैं, एक आता है स्वामी। स्वामी जो व्यापार का संचालक होता है, व्यापार का मालिक होता है, और दूसरा होता है प्रबंधक। ये दो व्यक्ति होते हैं जो आपके आंतरिक उपयोगकर्ता हैं। आंतरिक उपयोगकर्ताओं में हम दो लोगों को शामिल करते हैं, व्यापार का स्वामी और प्रबंधक। ये दो वे व्यक्ति हैं जो आंतरिक उपयोगकर्ता होते हैं, व्यवसाय के अंदर के व्यक्ति होते हैं। स्वामी किस लिए सूचनाओं को जानना चाहता है? लाभ के प्राप्त जानकारी। जो स्वामी है वो लाभ की जानकारी प्राप्त करना चाहता है। स्वामी जो है वह लाभ की जानकारी प्राप्त करना चाहता है। वो चाहता है कि लाभ हुआ है या हानि। लाभ की जानकारी को प्राप्त करने के लिए हमारा स्वामी इन सूचनाओं को प्राप्त करता है ताकि उसे भविष्य में लाभ हुआ या हानि जानकारी मिल सके। और प्रबंधक योजनाएँ बनाने के उद्देश्य से हमारा जो प्रबंधक होता है वो भविष्य के लिए योजनाएँ बनाता है, प्रबंधकीय कार्य करता है, तो उसे इन सूचनाओं की जरूरत होती है। बाह्य व्यक्तियों की अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे हैं। बाह्य व्यक्ति हमारे पास बहुत सारे हैं। बाह्य व्यक्तियों की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले अपन बात करते हैं सरकार। सरकार क्यों एक व्यवसाय की सूचनाएँ जानना चाहती है? वो कराधान, कर प्राप्त करना चाहती है। कर किसे बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों? टैक्स को। यानी सरकार टैक्स की जानकारी, किस व्यवसायिक संस्था से मुझे कितना टैक्स लेना है, इसकी जानकारी प्राप्त करने के लिए वो क्या करती है, इन सूचनाओं को प्राप्त करती है। आगे मैं बात करूं तो आता है बैंक। बैंक को एक व्यवसाय की सूचनाओं से क्या काम है? बैंक ये जानना चाहता है क्योंकि वो कर देता है। क्या देता है? कर, यानी ऋण। वो ऋण उपलब्ध करवाता है। अब ऋण उपलब्ध करवाता है, लोन उपलब्ध करवाता है, तो जानना चाहता है कि इसकी भुगतान क्षमता कैसी है, यानी क्या ये मेरे ऋण का भुगतान वापस करेगा या नहीं करेगा। बैंक एक व्यवसाय की सूचनाओं को प्राप्त करके देखता है कि हाँ, इस व्यक्ति के पास ऋण को भुगतान करने की क्षमता है तो ही मैं इसे ऋण दूं, अन्यथा नहीं दूं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो आता है ग्राहक या समाज। ग्राहक या समाज जानना चाहता है कि जिस व्यवसाय की वस्तुएँ वो खरीद रहे हैं वो व्यवसाय कुछ अनैतिक कार्य तो नहीं कर रहा है, यानी उचित कार्यों की देखरेख, वो उचित कार्य कर रहा है या नहीं कर रहा, इस चीज को जानने के लिए एक ग्राहक या समाज व्यवसाय की सूचनाओं को प्राप्त करता है। इसके अलावा हम और बात करें तो आता है कर्मचारी। कर्मचारी जानना चाहता है कि जिस व्यवसाय में वो कार्य कर रहा है वहां उसकी जो कार्य है वो कार्य स्थायित्व है कि नहीं। यदि वह व्यवसायिक संस्था जो लाभ कमा रही है तो वो मान के चलेगा कि हाँ, ये व्यवसायिक संस्था मुझे जरूर लाभ प्रदान करेगी, यानी ये लंबे समय तक चलेगी। लेकिन अगर किसी संस्था में लगातार हानि हो रही है तो कर्मचारी को डर रहेगा कि संस्था कभी भी बंद हो सकती है, इसलिए वो अपने कार्य स्थायित्व के लिए इन सूचनाओं को प्राप्त करना चाहेगा। तो इस प्रकार सूचनाओं के दो प्रकार के उपयोगकर्ता होते हैं, आंतरिक और बाह्य, जिनकी जानकारी आपके बोर्ड पे है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे चलें तो आगे हम बात करेंगे लेखांकन एक सूचना के स्रोत के रूप में। लेखांकन जो है, यानी जो कुछ हमने दर्ज किया है, लिखा है, वो सूचना के स्रोत के रूप में कैसे है। लेखांकन एक सूचना के स्रोत के रूप में परस्पर एक दूसरे से जुड़ी क्रियाओं की एक सुनिश्चित प्रक्रिया है जो लेन देनों की पहचान से आरंभ होती है और वित्तीय ऋणों के निर्माण पर समाप्त होती है। यानी सबसे पहले शुरुआत जो है वो किसकी करते हैं? पहचान। यानी अगर आपसे पूछा जाए कि वित्तीय प्रकृति, वित्तीय क्रिया जो है, उस वित्तीय क्रिया की शुरुआत कहाँ होती है? वो होती है पहचानना। और अंत कहाँ होता है? अंत होता है, अंत कहाँ होता है? अंत जो होगा वो होगा वित्तीय विवरणों के निर्माण पर। हम इनके बारे में डिटेल में जानेंगे क्या होते हैं वित्तीय विवरण।
बाद में हम इनके बारे में पढ़ेंगे। तो वित्तीय क्रिया की जो प्रारंभ है वो किसी भी घटना को पहचानने से होती है और अंत वित्तीय ऋणों के निर्माण पर होती है। तो लिखा हुआ है ये एक दूसरे से जुड़ी क्रिया है जो लेन देन की पहचान से आरंभ होती है और वित्तीय ऋणों के निर्माण पर समाप्त होती है। लेखांकन प्रक्रिया के प्रत्येक चरण में सूचना उत्पन्न होती है। पहचानना, मापना, अभिलेखन करना और उसके बाद संप्रेषण करना। तो ये सभी जो क्रियाएं हैं, ये जो सभी जो चरण हैं, इन सभी चरणों में किसी न किसी प्रकार की सूचनाएं उपलब्ध होती है जो हमारे लेखांकन के लेखाकारों द्वारा, लेखापालकों द्वारा उनके उपयोगकर्ताओं तक पहुंचाई जाती हैं। चलिए हम पढ़ते हैं लेखांकन सूचनाओं को उपयोगी बनाने के लिए निम्न को सुनिश्चित करने की आवश्यकता है। यानी ये सभी बातें उन सूचनाओं में होनी आवश्यक है। आर्थिक निर्णय लेने के लिए उपलब्ध कराना, यानी सूचनाएं ऐसी होनी चाहिए कि उन सूचनाओं को देखकर कोई भी व्यक्ति ये पता लगा सके कि व्यवसाय को कितना लाभ हुआ या हानि, क्योंकि प्रत्येक संस्था, ज्यादातर संस्थाएं लाभ हानि के उद्देश्य से काम करती हैं। तो आर्थिक निर्णय लेने में सूचना सहायक होनी चाहिए। वित्तीय ऋणों को सूचनाओं के प्रमुख स्रोत मानकर उन पर निर्भर करने वाले उपयोगकर्ताओं की सेवा करना। कई उपयोगकर्ता होते हैं जो हमारे वित्तीय विवरण होते हैं, जिसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, इन वित्तीय विवरणों पर निर्भर होते हैं। इन वित्तीय विवरणों से सूचनाएं प्राप्त कर वो भविष्य के लिए योजनाएं तैयार करते हैं। तो सूचनाएं ऐसी होनी चाहिए कि इन व्यक्तियों को वो जो चाहते हैं वो सभी जानकारी प्राप्त हो सके। संभावित रोकड़ प्रवाह की राशि, रोकड़ प्रवाह से मतलब है कितना पैसा व्यापार में आ रहा है और कितना पैसा व्यापार से बाहर जा रहा है। समय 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 और अनिश्चितता के पूर्वानुमान लगाने, भविष्य में क्या घटित हो सकता है उसका पहले से ही पूर्वानुमान लगाना, मूल्यांकन के लिए उपयोगी सूचनाएं उपलब्ध कराना, यानी कितना रोकड़ हमारे बिजनेस में आने वाला है और कितना रोकड़ हमारे बिजनेस से भविष्य में जाने वाला है, भविष्य के लिए हमें पूर्व अनुमान लगाने होंगे। ये सभी जानकारी हमें उन सूचनाओं से प्राप्त होनी चाहिए, तभी हमारे लिए सूचनाएं महत्वपूर्ण होगी और सही होगी। अगर सूचनाएं, ये समस्त जानकारी हमें उपलब्ध नहीं करवा पा रही हैं तो इसका मतलब हमारी सूचनाएं हमारे लिए अनुपयोगी हैं। तो लेखाकार को इन सभी तथ्यों को ध्यान रखना चाहिए कि इन तथ्यों पर उसकी सूचनाएं आधारित हो। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये था मेरा पार्ट सेकंड, लेखांकन एक परिचय से। तो प्यारे बच्चों, थर्ड पार्ट के लिए बने रहें हमारे साथ।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 12 में इतिहास विषय में सिंधु घाटी सभ्यता।
दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा 12 के इतिहास विषय का अध्याय एक, जिसका नाम है भारत का वैभवपूर्ण अतीत। दोस्तों, आज के इस भाग में हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की।
पिछली वीडियो में हमने बात की थी सिंधु घाटी सभ्यता की कुछ प्रमुख आधारभूत विशेषताओं की बात की थी। हमने देखा था कि किस तरह से 1920 के दशक में जब सिंधु घाटी सभ्यता की खोज होती है तो भारत का जो इतिहास है वो एक झटके में लगभग 2500 वर्ष पीछे चला जाता है। और भारतीय इतिहास में एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्षण था ये सिंधु घाटी सभ्यता की खोज का। और इसके अंदर जब पहली जो खोज हुई थी हड़प्पा की खोज हुई थी, जो कि 1921 में दयाराम साहनी ने की थी, और 1922 में जो खोज थी वो मोहनजोदड़ो की जो खोज थी वो राखाल दास बनर्जी ने की थी। तो इस प्रकार एक बहुत बड़ी सभ्यता की बात हम कर रहे हैं। अब आज पिछले भाग में हमने और क्या-क्या पढ़ा था। पिछले भाग में हमने देखा था कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो खोज हुई है पिछले सौ, सौ वर्षों का जो इतिहास था, यानी 1826 से लेकर 1924 तक पूरे सौ वर्ष, लगभग सौ वर्षों का जो इतिहास था उसके बारे में हमने अध्ययन किया कि कौन-कौन से पुरातत्ववेत्ता थे और उन्होंने क्या-क्या उत्खनन किया और क्या-क्या महत्वपूर्ण उपलब्धियां हासिल की और किस तरह से सिंधु घाटी सभ्यता की खोज हुई। उसके बाद हमने बात की थी इसके नामकरण पर कि सिंधु घाटी सभ्यता का आखिर क्या नामकरण होना चाहिए, इसका सही नाम क्या है, क्या इसे हड़प्पा सभ्यता बोला जाना चाहिए, क्या इसे सिंधु घाटी सभ्यता बोला जाना चाहिए या फिर इसे सिंधु सरस्वती सभ्यता बोला जाना, जाना चाहिए, इस पर हमने चर्चा की थी। इसके अलावा हमने बात की थी इसके कालक्रम पर कि सिंधु घाटी सभ्यता कितने समय तक जीवित रही थी। इसके अलावा हमने ये भी चर्चा की थी कि इसके कितने क्रमिक चरण हैं। हमने देखा था कि इसके तीन क्रमिक चरण हैं, एक तो प्राक हड़प्पा सभ्यता, एक परवर्ती उस उत्तर हड़प्पा सभ्यता, एक मैच्योर फेज की हमने इसकी बात की थी। तो तीन, तीनों चरणों की हमने बात की थी और सबकी अलग-अलग विशेषताओं के बारे में हमने देखा था और हमने देखा था इसके प्रमुख स्थल कौन-कौन से थे। इसके अलावा हमने बात की थी इसके, इसके भौगोलिक विस्तार की कि सभ्यता कहाँ कहाँ फैली हुई थी। भारतीय उपमहाद्वीप के ये लगभग तीन देशों में थी, भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान में ये सभ्यता फैली हुई थी। इन सब चीज़ों के बारे में हमने चर्चा की थी। आज की वीडियो में हम इसकी प्रमुख, आगे की प्रमुख विशेषताओं पर बात करेंगे, जिनमें कि सिंधुकालीन समाज पे हम बात करेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता की कला की बात करेंगे, कला के अंतर्गत हम बात करेंगे इसकी मूर्ति कला की, इसकी स्थापत्य कला की, इसकी चित्रकला की हम बात करेंगे। हम बात करेंगे इसकी आर्थिक उपलब्धियों की, किस कि, किस प्रकार सिंधु घाटी सभ्यता एक व्यापार प्रधान अर्थव्यवस्था थी और उसने किस प्रकार विदेश, विदेशी व्यापार में उन्नति हासिल की। इसके अलावा इसकी वैज्ञानिक उपलब्धियों पर चर्चा करेंगे और इसके अलावा इसके धार्मिक क्षेत्र में जो इसकी विशेषताएं हैं जो आज भी हमें हिंदू समाज में देखने को मिलती है उन पर हम बात करेंगे और इसकी राजनीतिक व्यवस्था के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की कला की। दोस्तों, कला जब जब हम बात कला की करते हैं तो कला में तीन पक्ष होते हैं उसके, स्थापत्य कला, मूर्ति कला और चित्रकला। सबसे पहले हम बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता की स्थापत्य कला की। स्थापत्य कला की बात जहाँ तक है, स्थापत्य कला में हम तीन चीज़ों को शामिल कर सकते हैं इसमें। एक तो इसके नगर नियोजन को। दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता की जो सबसे प्रमुख विशेषता है वो उसका नगर नियोजन ही मानी जाती है। सिंधु घाटी सभ्यता इतिहास में अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है और हम देखते हैं कि इस तरह का जो नगर नियोजन है हमें आधुनिक शताब्दियों के अंदर भी हमें देखने को नहीं मिलता है। तो आपके दिमाग में सिंधु घाटी सभ्यता की अगर बात होती है तो सिंधु घाटी सभ्यता आते ही दिमाग में बात आना चाहिए कि नगर नियोजन हमारे दिमाग में वो चीज़ आनी चाहिए, क्योंकि नगर नियोजन के इर्द गिर्द ही पूरी सभ्यता की कहानी लिखी गई है।
तो सबसे प्रमुख विशेषता है इसकी नगर नियोजन। दूसरी बात करेंगे इसमें जल निकास प्रणाली की। सिंधु घाटी सभ्यता का जो जल निकास प्रणाली थी वो अपने आप में अनूठी थी और समकालीन सभ्यताओं में हमें कहीं भी देखने को नहीं मिलती। और यहाँ तक कि हम देखेंगे अठारहवीं शताब्दी के शहरों में भी हमें ये जल निकास प्रणाली दिखाई नहीं देती है। इसके अलावा हम बात करेंगे इसके कुछ विशिष्ट भवनों की बात करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे भवन थे जो इसके प्रमुख भवन थे, उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू कर लें। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके नगर नियोजन की। स्थापत्य कला में बात करेंगे नगर नियोजन की। ये जैसा हमने बताया कि सबसे प्रमुख विशेषता यही है सिंधु घाटी सभ्यता की, इसका नगर नियोजन। दोस्तों नगर जो था वो सिंधु कालीन जो नगर थे, चाहे हड़प्पा के नगर की बात करें, मोहनजोदड़ो के नगर की बात करें, कालीबंगा की बात करें, जो अधिकांश नगर थे वो मुख्य रूप से दो भागों में बटे हुए थे। सिंधुकालीन जो नगर थे वो दो भागों में बटे थे। अगर हम इस तरह का देखते हैं, ये जो नगर था इसे एक तो पूर्वी हिस्सा था इसका और एक इसका था पश्चिमी हिस्सा। इसका जो सॉरी ये पूर्वी जो हिस्सा था इस पर नगर बसा हुआ था, नगर जहां पर आम जनता रहती थी, आम लोग रहते थे। और इसके अलावा जो इसका पश्चिमी भाग था इस पर इसे हम गढ़ी कहते थे, गढ़ी या गढ़ बोलते थे। ये ये जो हिस्सा था इसका कुछ भूमि से ऊपर उठा हुआ हिस्सा होता था और इसमें शासक वर्ग और कर्मचारी वर्ग जो थे वो रहते थे। और अधिकांश जो महत्वपूर्ण इमारतें हैं वो हमें इसी गढ़ी वाले भाग में देखने को मिलती है। और ये जो नगर था ये थोड़ा नीचे था, तो इसकी वजह ये थी कि जब सूर्य की जो किरणें आती थी वो सीधी गढ़ी पे भी पड़ सके और इसके अलावा पूरे नगर को भी इसका फायदा मिल सके। तो ये जो नगर थे सिंधु घाटी सभ्यता के वो दो भागों में बटे थे, पूर्वी भाग और पश्चिमी भाग। पश्चिमी भाग में गढ़ी होता था जबकि पूर्वी भाग में निचला नगर होता था। इसके बाद ये जो जितने भी ये जो नगर थे वो नगर मुख्य रूप से ग्रिड प्रणाली पर आधारित था। ये जो निचला नगर था ये ग्रिड प्रणाली के ऊपर आधारित था, यानी कि इस तरह से ग्रिड प्रणाली थी। कहने का मतलब यहाँ सड़कें जो थी वो एक दूसरे को समकोण पर काटती हुई होती थी, इसी इसे हम बोलते हैं ग्रिड प्रणाली। और मुख्य सड़कों के ऊपर घरों के निर्माण पर रोक लगी हुई थी, इसलिए ये ग्रिड प्रणाली पर पूरी तरह से आधारित था, ग्रिड प्रणाली। इसके बाद बात करें इसके भवनों के स्थापत्य, यानी जहां आम लोग रहते थे उनके भवनों का स्थापत्य किस प्रकार का होता था। आम भवनों के स्थापत्य की बात करें तो ज़्यादातर जो भवन थे एक या दो मंजिला होते थे, क्योंकि हमें सीढ़ियों के भी अवशेष मिले हैं, इसलिए लगता है कि भवन दो मंजिला थे, ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ होती थी। इसके अलावा प्रत्येक घर में लगभग चार या पांच कमरे होते थे और उनके साथ में रसोई भी होती थी और इसके अलावा उसको स्नानागार और कुओं की व्यवस्था होती थी। और जो एक खास बात ये थी कि जो घर के जो दरवाजे थे और जो खिड़कियां थी वो मुख्य सड़क पर नहीं खुलते थे, वो पीछे गली में खुलते थे ताकि सुरक्षा की दृष्टि से वो महत्वपूर्ण होते थे। तो सुरक्षा का ध्यान रखा गया था कि जो दरवाजे और खिड़कियाँ थी तो मुख्य सड़क पर नहीं खुले। इसके अलावा जो इनमें भवनों के निर्माण में पक्की ईंटों का इस्तेमाल किया गया, जो आग में पकाई गई ईंटें थी उनका इस्तेमाल इन भवनों के निर्माण में किया गया है।
अब बात करते हैं इसकी स्थापत्य कला के अंदर दूसरी विशेषता की, जल निकास प्रणाली। दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता की जो जल निकास प्रणाली है वो अपने आप में अनूठी है। अनूठी इसलिए क्योंकि ये हमें समकालीन सभ्यताओं में देखने को नहीं मिलती है और यहाँ तक कि हमें 18वीं शताब्दी के दो प्रमुख शहर लंदन और पेरिस में भी इस तरह की जल निकास प्रणाली हमें देखने को नहीं मिलती है। इसीलिए सबसे अनूठी विशेषता है जो उसके अन्य सभ्यताओं की नहीं देखने को मिलती है हमें। ये जो जल निकास प्रणाली है वो तीन स्तरों पर थी। इसके तीन स्तर हुआ करते थे जल निकास प्रणाली के। एक तो घर की नालियाँ, यानी घरों का जो गंदा पानी था उसे बाहर निकालने के लिए घर में नालियाँ बनी होती थी। इसके बाद जो घर की नालियों के बाद जो घर की नालियाँ थी वो पानी कहाँ ले जाती थी? गली की नाली में। तो एक गली की नाली भी होती थी, उसमें वो गंदा पानी गली की नाली में जाता। उसके बाद जो जो मुख्य सड़क होती थी उसके भी एक बड़ा नाला बना होता था, उसकी एक मुख्य सड़क बड़ा नाला बनता था, उसमें वो पानी जाके मिल जाता था। तो इस तरह की व्यवस्था थी। तीन स्तर पर नाली की व्यवस्था की गई थी, घर की नाली, गली की नाली और मुख्य सड़क का जो बड़ा नाला होता था उसे। एक खास बात यह थी, जो नालियाँ थी वो मुख्य रूप से ढकी हुई मिलती जैसे आप यहाँ देख सकते हैं, ये मुख्य नालियाँ जो थी वो ढकी हुई होती थी और उन्हें जोड़ने के लिए जिप्सम का इस्तेमाल किया गया था। जिप्सम तथा चूने का इस्तेमाल किया जाता था उन्हें ढक जोड़ने के लिए। और इन नालियों को समय समय पर सफाई की व्यवस्था भी की गई थी। और इस बात से हमें पता चलता है कि शायद वहाँ कोई नगर पालिका प्रशासन नाम का कोई संस्था होती थी, नगर पालिका नाम की संस्था, जो समय समय पर इन नालियों की सफाई करती थी। और नालियों की सफाई करने के लिए उनमें चैम्बर्स होते थे और इसके अलावा होता था मैन होल, तरमोखे जिनको हम बोलते हैं, वो भी हुआ करते थे। एक और बात यह है कि जो वर्षा का जो पानी था, बारिश का जो पानी था, उसे निकालने के लिए अलग तरह अलग नालियाँ बनाई होती थी, जबकि घर की सफाई के लिए अलग नालियाँ होती थी। तो इस प्रकार हमने देखा जल निकास जो प्रणाली है बिल्कुल अनूठी है। अब बात करें इसके विशिष्ट भवनों के स्थापत्य की। दोस्तों, हमें सिंधु घाटी सभ्यता के जो गढ़ी वाला भाग है उसमें कुछ विशिष्ट इमारतें हमें देखने को मिलती है, जैसे कि स्नानागार देखने को मिलता है, इसके अलावा अन्नागार देखने को मिलता है, एक गोदीबाड़ा देखने को मिलता है, जलाशय और स्टेडियम के अवशेष हमें मिलते हैं। तो एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले लेते हैं विशाल स्नानागार। विशाल स्नानागार जो है वो हमें मोहनजोदड़ो में मिलता है। मोहनजोदड़ो का जो स्नानागार है वो बहुत ही प्रसिद्ध है और बहुत ही विशाल है। आप यहाँ चित्र में देख सकते हैं। और इस स्नानागार के इस्तेमाल के लिए दक्षिण में और उत्तर में इसकी सीढ़ियाँ बनी होती थी। देखिए यहाँ ये सीढ़ियाँ बनी हुई है दक्षिण और उत्तर में। इसके अलावा दक्षिण पश्चिम के कोने में एक नाली बनी ताकि इसमें जो गंदा पानी था उसे निकालने के लिए यहाँ पर एक दक्षिणी पश्चिमी कोने के अंदर इसके नाल, नाली बनी होती ताकि गंदा पानी निकाला जा सके। इसके तीन और बरामदे बने हुए थे ताकि अगर स्नान के लिए तीन, जैसे ये यहाँ ये तीन और थे, इसके बरामदे बने हुए थे ताकि वहाँ पर स्नान की व्यवस्था की जा सके। इसके अलावा यहाँ पर एक कुआँ भी मिला है इसके पास में स्नानागार के। और जहाँ तक इसके उपयोग की बात है तो इसके लिए धार्मिक या सामूहिक समारोह के लिए इस स्नान स्नानागार का इस्तेमाल किया जाता था। तो हम देखते हैं कि विशाल स्नानागार की खास बात है मोहनजोदड़ो में हमें मिला है और एक एक भव्य इमारत है सिंधु घाटी सभ्यता की।
इसके बाद बात करें अन्नागार की, तो अन्नागार जो है हमें कई जगहों पर मिलते हैं, खासकर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के जो अन्नागार है काफ़ी प्रसिद्ध है, लेकिन इनमें भी हड़प्पा का जो अन्नागार है वो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध और महत्वपूर्ण है। अन्नागार की बात करें तो ये मुख्य रूप से दो खंडों में विभाजित होते थे और हर खंड में छः छः कमरे बने हुए थे। और इन इन खंडों के अंदर, इन कमरों में क्या रखा जाता था, अनाज स्टोर किया जाता, अनाज संग्रहण किया जाता था ताकि इन्हें नगरों में जाके बेचा जा सके। और यही जो अन्नागार थे, यही सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों का मूल आधार भी बने ताकि जो नगरों की जनसंख्या थी उसका पालन पोषण किया जा सके। तो दो खंडों में विभाजित थे। इसके अलावा छह कक्षों की पंक्तियां आपको देख सकते हैं यहाँ पर, छह कक्षों, और इनके बीच में एक स्थान होता था जहां से गाड़ियां अनाज को ला सकती थी और ले जा सकती थी इनके बीच में। और यहीं पास में हमें श्रमिकों के आवास भी मिले हैं जो यहाँ काम किया करते थे। तो इस प्रकार हम देखते हैं अन्नागार की जो थी किस तरह से भव्य इमारत है ये भी। अब बात करें गोदीबाड़ा। गोदीबाड़ा का मतलब था बंदरगाह, यानी शिप यार्ड जिसको इंग्लिश में कहते हैं, जहां पर समुद्र से नाव जो जहाज आते हैं बड़े बड़े वो रुकते हैं, उसे हम गोदीबाड़ा या बंदरगाह कहते हैं। तो बंदरगाह के अवशेष हमें कहाँ मिले हैं? बंदरगाह के अवशेष हमें लोथल में मिलते हैं जो कि गुजरात में है। और बात करें इसके क्षेत्रफल की, तो इसका जो क्षेत्रफल है 214 मीटर लंबा है ये आप देख सकते हैं, और इसकी जो चौड़ाई है वो 36 मीटर है, 36 मीटर इसकी चौड़ाई है। इसकी जो उत्तरी दीवार है उसमें एक प्रवेश द्वार बनाया गया जहाजों के लिए, और वो किससे जुड़ा हुआ है? भोगवा नदी के माध्यम से समुद्र से जुड़ा हुआ था। वो किस नदी के माध्यम से? भोगवा नदी के माध्यम से समुद्र से जुड़ा हुआ था वो प्रवेश द्वार, ताकि वहां जहाज आके रुक सके। और इस गोदीबाड़े का जो इस्तेमाल था विदेशी व्यापार में इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका हम देख सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं एक अन्य इमारत की, जो स्टेडियम और जलाशय। स्टेडियम और जो जलाशय हैं वो हमें कहाँ मिलते हैं? धोलावीरा, जो कि गुजरात में है। लगभग हमें 16 जलाशयों के अवशेष यहाँ मिलते हैं जो कि जल संग्रहण के लिए काम में लिया जाता था। इसके अलावा कृषि कार्यों के लिए, कृषि की सिंचाई, फसलों की सिंचाई करने के लिए भी इनका इस्तेमाल किया जाता था। और स्टेडियम भी है, यहाँ धोलावीरा में एक स्टेडियम भी मिलते हैं हमें, जिनमें कि चारों तरफ उनकी सीढ़ियाँ बनी हुई थी दर्शकों के बैठने के लिए। और ये जो जितने भी इमारतें हैं ज़्यादातर इनमें से दुर्ग से जुड़ी हुई है, जो उसका पश्चिमी भाग था, गढ़ी वाला भाग था, उसमें ज़्यादातर हमें ये विशाल इमारतें देखने को मिलती है। अब आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की कला के अन्य पक्षों की। अभी तक हमने केवल स्थापत्य कला की बात की है, अब बात करेंगे कला के जो अन्य पक्ष है, मूर्ति कला और चित्रकला की बात करते हैं। जो मूर्ति कला और चित्रकला है उसके ज़्यादातर जो अवशेष हैं वो हमें कहाँ मिलते हैं? इसके भवनों में मिलेंगे, इसके पत्थर की मूर्तियों पर मिलेंगे, मणकों पे मिलेंगे, मृद भांडों पे मिलेंगे, मोहरों पे और कांस्य मूर्तियों आदि पर इनके अवशेष हमें देखने को मिलते हैं। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं मूर्ति कला की। जो सिंधुकालीन जो मूर्तियां थी वो हमें मुख्य रूप से तीन प्रकार की मूर्तियां मिलती है। एक तो पाषाण, टेराकोटा और धातु की मूर्तियां, तीन तरह की मूर्तियां हमें मिलती है। लेकिन जो अधिकांश मूर्तियां हैं वो टेराकोटा की है, यानी कि मिट्टी की जो मूर्तियां हैं वो अधिकांश मूर्तियां हमें मिलती है, और उनमें भी हमें ज़्यादातर पशु पक्षियों की मूर्तियां मिलती है।
और सबसे कम मात्रा में जो मूर्तियाँ मिलती है वो है पाषाण की मूर्तियाँ। लेकिन पाषाण की मूर्तियाँ काफ़ी प्रसिद्ध मूर्तियाँ हैं, जिनमें से हम यहाँ उदाहरण ले सकते हैं मोहनजोदड़ो का। मोहनजोदड़ो में योगी की खंडित मूर्ति मिली है, जिसने एक तिफुलिया आकार का एक सोल ओढ़ रखा है। यहाँ इसकी छवि आपको दी गई है, देख सकते हैं तिफुलिया आकार की ये इसने सोल ओढ़ रखी है, एक तिफुलिया आकार की। तो योगी की जो खंडित मूर्ति काफी प्रसिद्ध है, जो कि मोहनजोदड़ो से मिली हुई है। इसके अलावा हड़प्पा से दो मूर्तियां और मिलती है पत्थर की। लाल बलुआ पत्थर की युवा पुरुष का धड़ मिला है, उसका सर नहीं है। इसके अलावा हड़प्पा से ही स्लेटी चूना पत्थर के एक नृत्य मुद्रा की आकृति, एक पुरुष की आकृति हमें मिलती है। दूसरी बात करें तो हमने बात की अभी टेराकोटा मूर्तियों की और पाषाण मूर्तियों की। इसके अलावा जो धातु की मूर्तियां हैं वो सबसे ज़्यादा कलात्मक, अगर हम बात करें कलात्मकता की, तो धातु की मूर्तियों में सबसे ज़्यादा कला हमें देखने को मिलती है। और इसकी जो प्रसिद्ध दो मूर्तियां उनके यहाँ, जैसे रथ रथ की जो मूर्ति है वो दाइमाबाद में मिलती है हमें, दाइमाबाद महाराष्ट्र में है। इसके अलावा एक मूर्ति है नर्तकी की जो मूर्ति है वो मोहनजोदड़ो से मिलती है, जिसे जॉन मार्शल ने इसे डांसिंग गर्ल नाम दिया है। अब बात करें चित्रकला की, तो चित्रकला की जो अधिकांश अवशेष है, चित्रकला की हमें मोहनजोदड़ो की सिंधु घाटी सभ्यता की चित्रकला की जानकारी हमें उसकी मोहरों से मिलती है मुख्य रूप से। और मोहरों से हमें लिपि की भी नमूने वहाँ पर देखने को मिलते हैं, और लिपि के जो नमूने हैं वो अपने आप में एक चित्रकला के नमूने भी देख जैसे लगते हैं। सर्वाधिक जो चित्रांकन किया गया है वो कुबड़ वाले बेल का किया गया है इसके अंदर, और जिसकी और मोहनजोदड़ो से ज़्यादातर हमें ज़्यादातर जितने भी चित्रकला के अवशेष है वो कहाँ से मिलते हैं, मोहनजोदड़ो से हमें मिलते हैं। अब बात करते हैं सिंधु लिपि की। सिंधु लिपि जो है वो इसमें सिंधु लिपि की खास बात ये अभी तक अपठनीय है, इस लिपि को हम पढ़ नहीं पाए हैं, इसीलिए इस यही कारण है कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल है वो इतिहास में आद्य ऐतिहासिक काल के नाम से जाना जाता है, क्योंकि लिपि तो इनकी थी, इनके अवशेष तो हमें मिलते हैं, पठनीय सामग्री तो मिलती है, लेकिन उसे अभी तक हम पढ़ नहीं पाए हैं, इसीलिए इसे हम आद्य ऐतिहासिक काल में शामिल करते हैं। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इसे पढ़ा क्यों नहीं जा सका, इसकी वजह यह है कि जो समकालीन लिपियां थी, समकालीन सभ्यताओं की जो लिपियां थी, उनसे इसका तुलनात्मक अध्ययन नहीं हो पाता है, इसीलिए हम इसको आज तक पढ़ नहीं पाए हैं। और ख़ास बात ये जो लिपि होती थी भावचित्रात्मक लिपि थी, यानी कि चित्रों के माध्यम से इस लिपि को लिखा जाता था, और इसे जो लिखने का जो तरीका था वो दाएं से बाईं ओर इस तरह से इसे लिखा जाता था। इसमें आज तक कुल मिलाकर दो पच्चीस सौ लेख इसके हमें उपलब्ध हुए हैं आज तक, और जिनमें 413 की पहचान की जा चुकी है अभी तक। और जो सर्वाधिक प्रचलित चित्र इसका हमें मिलता है वो है मछली का चित्र। और सबसे जो लंबा अभिलेख अभी तक हमें सिंधु लिपि का मिला है वो सत्रह अक्षरों का एक अभिलेख है, जो हमें कहाँ मिलता है, वो धोलावीरा से हमें मिलता है। तो इस प्रकार हमने बात की सिंधु लिपि की। अब हम बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की विज्ञान के क्षेत्र में जो उपलब्धियां थी उनके बारे में हम बात करेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता से बात करें गणित की, तो गणित के क्षेत्र में इनके कुछ प्रतीक चिन्हों, गणित गणित के लिए प्रतीक चिन्हों का इस्तेमाल वो लोग करते थे, जैसे कि गुणा और योग, इस तरह के प्रतीक चिन्हों का इस्तेमाल सिंधुवासी करते थे। औषधि विज्ञान की बात करें तो सिंधु घाटी सभ्यता में औषधि पदार्थों के अवशेष हमें प्राप्त हुए हैं, विशेषकर कालीबंगा और लोथल से एक शल्य क्रिया किया हुआ, एक शल्य क्रिया युक्त खोपड़ी के अवशेष हमें मिलते हैं, जिनसे पता चलता है कि वो औषधि विज्ञान में काफ़ी उन्नति कर चुके थे।
बात करें धातु विज्ञान की, तो धातु विज्ञान के अंदर वो मिश्रण, धातुओं के मिश्रण और उनके उपयोग की जानकारी सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को थी। इस कांस्य धातु का इस्तेमाल इस बात का परिचय है। जो कांस्य धातु होती है वो तांबा और टिन से मिलाकर बनाई जाती है। इससे पता चलता है कि उन्हें धातु विज्ञान की जानकारी थी, धातुओं का मिश्रण करने की उन्हें जानकारी प्राप्त थी। मोहनजोदड़ो से हमें कांस्य निर्मित एक नर्तकी की मूर्ति मिलती है, जिसके बारे में हम पहले चर्चा कर चुके हैं, और दाइमाबाद से भी हमें रथ की एक मूर्ति मिलती है जो उनके धातु विज्ञान के ज्ञान को बताते हैं। अब बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता की आर्थिक उपलब्धियों की। सिंधु घाटी सभ्यता की आर्थिक उपलब्धियों में हम किस किस को शामिल कर सकते हैं? हम सिंधु घाटी की कृषि को शामिल कर सकते हैं, पशुपालन को शामिल कर सकते हैं, उद्योग और व्यवसाय को शामिल कर सकते हैं, इसके अलावा व्यापार और वाणिज्य को इसके, इसके अंदर हम शामिल कर सकते हैं। सबसे पहले हम लेते हैं कृषि को। सिंधु घाटी की जो सिंधु घाटी सभ्यता जो थी वो पूरी तरह से कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था थी, क्योंकि उसमें कृषि का कृषि की उन्नति से ही नगरों का विकास संभव हो सकता था। और कृषि की उन्नति का मुख्य कारण थी वहाँ की भूमि की उर्वरता। और भूमि की उर्वरता शक्ति किस तरह से बढ़ी थी? सिंधु, हर वर्ष सिंधु नदी जो थी उसमें बाढ़ आती थी और अपने साथ उर्वरा मिट्टी लेके आती थी। इससे सिंधु घाटी सभ्यता में कृषि की उन्नत अवस्था हमें देखने को मिलती है। यहाँ पर अन्नागारों की व्यवस्था भी बताती है कि सिंधु घाटी सभ्यता में कृषि का फ़सलों का पर्याप्त मात्रा में भंडारण होता था और यही अन्नागार, इन्हीं अन्नागारों ने आगे जाकर नगरीय क्रांति को, सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों को नया उत्थान दिया। इसकी जो प्रमुख फ़सलें हैं उनकी बात करें तो इसमें गेहूँ, जौ, मोटे अनाज जिसमें कि बाजरा, ज्वार, दालें, रागी, मटर, चावल, तिल, कपास आदि का इस्तेमाल किया जाता था। एक खास बात और एक दोस्तों, कपास जो थी सबसे पहले सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों ने ही कपास का इस्तेमाल शुरू किया था और इसी वजह से सिंधु घाटी सभ्यता का जो प्रमुख व्यवसाय वस्त्र उद्योग जिसमें कपास का इस्तेमाल किया जाता था वो प्रमुख उद्योग बन जाता है। यहाँ पे हमें दोहरी फ़सल के साक्ष्य भी हमें देखने को मिलते हैं जो कालीबंगा के अंदर, कालीबंगा जो Rajasthan में है वहाँ पर दोहरी फ़सल यानी एक दोहरी फ़सल उगाने के साक्ष्य हमें यहाँ मिलते हैं। इसके अलावा सिंचाई के लिए मुख्य रूप से कुएँ का और तालाबों का इस्तेमाल किया जाता था। सिंचाई के लिए नहरों के इस्तेमाल की जानकारी हमें यहाँ नहीं मिलती है। अब बात करें पशुपालन की, तो पशुपालन की जहाँ तक इनके मुख्य जो पशु थे वो थे गाय, बैल, बकरी, हिरण, हाथी, ऊंट, इनका इस्तेमाल करते थे। हालाँकि हमें घोड़े के बारे में जानकारी नहीं मिलती कि सिंधुवासी घोड़े का इस्तेमाल करते थे अथवा नहीं करते थे, लेकिन गुजरात के सुरकोटड़ा में इसके अवशेष अवश्य मिले हैं। लेकिन इससे इस निष्कर्ष पे हम नहीं पहुँच सकते कि सिंधुवासी घोड़े का इस्तेमाल घोड़े का इस्तेमाल करते थे। आगे बात करें इसके उद्योग और व्यवसाय की, तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग कई तरह के व्यवसाय करते थे, कई तरह के उद्योग उद्योगों में लगे हुए थे। इसमें मुख्य रूप से धातु उद्योग था जिसमें कि कांच से निर्मित अनेक आकृतियां हमें मिलती जो बताती है कि धातु उद्योग काफ़ी उन्नत अवस्था में था। इसके अलावा मिट्टी के मिट्टी के बर्तन बनाने का व्यवसाय यानी कुंभकारी का व्यवसाय भी काफ़ी उन्नत अवस्था में था, क्योंकि हमें वहाँ अधिकतर सिंधु घाटी सभ्यता के सुंदर मृदभांड मिले हैं जिनसे पता चलता है कि कुंभकारी का व्यवसाय काफ़ी उन्नति पर था। इसके अलावा चाक के प्रमाण भी मिलते हैं जो कि बर्तन बनाने में इस्तेमाल किए जाते थे। इसके अलावा सिंधु घाटी सभ्यता में आभूषण निर्माण उद्योग भी काफ़ी प्रगति पे था, क्योंकि यहाँ लोथल और चन्हूदड़ों के अंदर कारखाने, मनके निर्माण के कारखाने हमें देखने को मिलते हैं। बात करें वस्त्र, सिंधु घाटी सभ्यता का जो सबसे प्रमुख उद्योग था वो वस्त्र उद्योग ही था, सबसे प्रमुख उद्योग है ये।
वस्त्र उद्योग और कपास के, कपास और वस्त्र के प्रमाण हमें कई जगह मिलते हैं। इसके अलावा कताई के लिए, बुनाई के लिए तकलियाँ और तकवे के प्रमाण भी हमें देखने को मिलते हैं। अब बात करें इसके व्यापार और वाणिज्य की। विशेषकर सिंधु घाटी सभ्यता अपने विदेशी व्यापार के लिए जानी जाती है और तमाम समकालीन सभ्यताएँ जितनी भी थी, मेसोपोटामिया की सभ्यता, क्रीट की सभ्यता, उन सबसे सिंधु घाटी सभ्यता के विदेशी व्यापार के प्रमाण हमें मिलते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का जो व्याप, सिंधु घाटी सभ्यता को हम व्यापार प्रधान अर्थ सभ्यता कह सकते हैं, व्यापार प्रधान अर्थव्यवस्था भी हम कह सकते हैं। इसका जो आंतरिक और विदेशी व्यापार थे दोनों ही उन्नत अवस्था में थे। व्यापार का जो तरीका था वस्तु विनिमय था, उस समय कोई मुद्रा का प्रचलन नहीं था, तो व्यापार का तरीका क्या था, वस्तु विनिमय के माध्यम से व्यापार किया जाता था। और इसके अलावा जो व्यापारी होते थे वो अपनी गांठों पर जो सामान होता था उसकी गांठों पर मोहर लगाने, मोहर का इस्तेमाल करते थे। हमें कई मोहरें सिंधु घाटी सभ्यता की मोहरें हमें मिली है। व्यापार की जो वस्तुएँ थी उनमें ताम्र वस्तुएँ, रत्न, उपरत्न, धातु, धातु निर्मित सामग्री आदि को शामिल किया जाता था। बात करें सिंधु घाटी सभ्यता में कच्चे माल की काफ़ी कमी थी, इसलिए ज़्यादातर वस्तुओं का सिंधुवासी आयात करते थे। तो इनमें आयात की वस्तुएँ कौन-कौन सी है? इनमें तांबा, सोना, चांदी, मणके और कीमती पत्थरों का सिंधुवासी आयात किया करते थे। और कहाँ-कहाँ से इनका आयात किया जाता था ये याद रखने की चीज़ है। तांबे का जो आयात करते थे वो राजस्थान के गणेश्वर से करते थे। इसके अलावा सोना वो कर्नाटक मैसूर से मंगाते थे और चांदी का जो आयात करते थे वो ईरान और अफगानिस्तान से चांदी का आयात सिंधुवासी करते थे। मणके और कीमती पत्थरों की बात करें तो गुजरात और महाराष्ट्र से ये मंगाए जाते थे। अब बात करें विदेशी व्यापार की, जैसा हमने बताया कि सिंधु घाटी सभ्यता की एक प्रमुख विशेषता थी कि इसका विदेशी व्यापार काफी उन्नत अवस्था में था और ये स्थल और जल दोनों मार्गों से ये व्यापार होता था, लेकिन अधिकांश जो व्यापार था वो इस जल मार्ग से होता था। अन्य समकालीन सभ्यताएँ जैसे कि मेसोपोटामिया, मिस्र और क्रीट के साथ इनके व्यापारिक संबंध थे। मुख्यतः मेसोपोटामिया से इनके व्यापारिक संबंधों की हमें जानकारी मिलती है। मेसोपोटामिया के अभिलेखों में मेलुहा शब्द का इस्तेमाल किया गया है और मेलुहा शब्द किसके लिए इस्तेमाल किया गया है? सिंधु घाटी सभ्यता के लिए या सिंधु वासियों के लिए मेलुहा शब्द का इस्तेमाल किया गया है। इसके अलावा सिंधु व्यापार में मेसोपोटामिया के नगरों में सिंधु की लगभग मेसोपोटामिया की यहाँ 24 मोहरें मिली हुई सिंधु घाटी सभ्यता की, जो बताती है कि उनका आपसी व्यापार था। और ये जो व्यापार था ये सिंधु वासियों के पक्ष में होता था, क्योंकि अधिकांश वस्तुएँ सिंधु वासियों की जो मिस अधिकांश सिंधु जो व्यवस्था 24 मोहरें जो हमें मिलती है वो कहाँ मिलती है? मेसोपोटामिया में मिलती है, ना कि भारत में मिलती है। इसलिए जो व्यापार था वो किसके पक्ष में था? सिंधु घाटी सभ्यता के पक्ष में था। इसके लोथल से हमें एक बटन के आकार की मोहर मिलती है जो कि मेसोपोटामिया की मोहर मोहर मानी गई है। अब बात करें सिंधु घाटी सभ्यता के सामाजिक जीवन की। सामाजिक जीवन की बात करें तो हमें ज़्यादा इसके बारे में जानकारी प्राप्त नहीं होती है क्योंकि लिखित साक्ष्य हमें उपलब्ध नहीं हो पाए, इसीलिए। लेकिन यहाँ हम बात करें तो मुख्य वर्ग जो थे समाज में, जो मुख्य वर्ग थे वो थे शासक वर्ग, कर्मचारी वर्ग, सामान्य वर्ग, श्रमिक, कृषक वर्ग, इनको हम शामिल कर सकते हैं।
समाज में उस तरह का जाति व्यवस्था का विभाजन नहीं था जो हमें आज देखने को मिलता है। तो इस तरह से ये वर्गों का हमने देखा। समाज की जो सबसे छोटी इकाई थी वो क्या थी? परिवार समाज की सबसे छोटी इकाई था। और परिवार जो थे वो मातृ सत्तात्मक थे। खास बात ध्यान रखने की, जो परिवार होते थे वो कैसे थे? मातृ सत्तात्मक परिवार थे। और मातृदेव, इसका आकलन हमें कर, कर सकते हैं इस बात से कि मातृदेवी की बहुत सारी मूर्तियां हमें, मृण मूर्तियां मिली है। इससे पता चलता है कि जो सिंधु सिंधु घाटी सभ्यता का जो समाज था वो मातृसत्तात्मक था। इसके अलावा सिंधुवासियों को आभूषण और पहनने का शौक था और मनोरंजन के लिए वो मुख्य रूप से आखेट और संगीत के साधनों का इस्तेमाल करते थे। इसके लिए हमें पासे के अवशेष भी मिले हैं जो उनके मनोरंजन का प्रमुख साधन था। तो इस प्रकार हमने देखा सामाजिक जीवन के बारे में देखा। अब बात करते हैं हम सिंधु घाटी सभ्यता के राजनीतिक जीवन की बात करते हैं। जिस तरह सामाजिक जीवन की है उसी तरह हमें राजनीतिक जीवन के बारे में भी उनकी स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती है, क्योंकि व्यापार एक व्यापार प्रधान अर्थव्यवस्था थी, उनकी जो मुख्य रुचि थी वो व्यापार में थी, इसलिए उनके राजनीतिक व्यवस्था की कोई स्पष्ट जानकारी हमें नहीं मिलती है। लेकिन साम्राज्य के चार बड़े केंद्र हम ये मान सकते हैं, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, लोथल और कालीबंगाई जो थे, ये चार प्रमुख केंद्र थे साम्राज्य के। और पिगट महोदय ने कहा है कि जो मोहनजोदड़ो जो हड़प्पा है वो सिंधु घाटी सभ्यता के दो जुड़वां राजधानियां उन्होंने इसे बताया है। इसके अतिरिक्त हमें ये सुव्यवस्थित नगर नियोजन और स्वच्छता और जल संरक्षण को देखते हुए लगता है कि वहाँ कोई नगरपालिका प्रशासन कार्य करता था। तो नगरपालिका प्रशासन के अवशेष हम अंदाज़ा हम लगा सकते हैं इस तरह से। इसके अलावा सिंधुवासी जो थे शांतिप्रिय थे, क्योंकि अस्त्र शस्त्रों का इस्तेमाल हमें देखने को नहीं मिलता, इसके कोई प्रमाण हमें देखने को नहीं मिलते हैं, इसीलिए लगता है कि सिंधुवासी जो थे मूल रूप से शांतिप्रिय लोग थे। अब बात करें सिंधु घाटी सभ्यता के धार्मिक जीवन की उपलब्धियों की, कि धर्म के क्षेत्र में धर्म, धार्मिक जीवन की बात करें तो धर्म के हमेशा दो पक्ष होते हैं, एक तो क्रियात्मक पक्ष होता है और एक होता है सैद्धांतिक पक्ष। तो सैद्धांतिक पक्ष की हमें जानकारी नहीं मिलती क्योंकि हमें कोई इनकी लिपि को आज तक हम पढ़ नहीं पाए हैं और लिखित साक्ष्य बहुत कम उपलब्ध हैं, इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता के सैद्धांतिक पक्ष की जानकारी हमें नहीं मिलती। लेकिन क्योंकि हमें पुरातात्विक सामग्री बहुत ज़्यादा मात्रा में मिली है तो हम उनके धर्म की क्रियात्मक पक्ष के बारे में जानकारी इकट्ठी कर सके हैं और उसके बारे में हम अब चर्चा कर लेते हैं। सबसे महत्वपूर्ण योगदान जो है हम यही देखते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का। अगर आज की बात करें तो आज के हिंदू समाज में हमें सिंधु घाटी सभ्यता के धर्म जो है, धर्म के अनेक अवशेष हमें देखने को मिल जाते हैं। कई परंपराएं ऐसी है जो आज भी हमें हिंदू धर्म में देखने को मिलती है, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जिन्हें अपनाते थे। इसकी प्रमुख विशेषता जो बात करें तो मातृदेवी की उपासना सिंधुवासी करते थे। जो हमारे देश में आज भी मातृदेवी की उपासना की बात करें, देवी की हम पूजा करते हैं, कई नौ देवियों की बात हम करते हैं, तो मातृदेवी की उपासना की हम देख सकते हैं कि किस तरह से, क्योंकि कई मृण मूर्तियाँ मिलती है और कई सीलों कई सीलों पे हमें चित्र देखने को मिलते हैं। इसके अलावा पशुपतिनाथ की कल्पना भी सिंधुवासियों ने की थी। पशुपति की एक मोहर मिली है मेके महोदय को, मोहनजोदड़ो से एक मोहर मिलती है पशुपति की, जो एक, जिसमें एक व्यक्ति योग मुद्रा में बैठे हुए हैं, उनके चारों तरफ़ जानवर कुछ हैं। इसके अलावा वृक्ष पूजा की बात हम करें तो वृक्ष के रूप में पीपल की पूजा पशु सिंधुवासी करते थे, जिसकी पूजा आज भी भारतीय समाज में देखने को मिलती है। इसके अलावा मूर्ति पूजा मुख्य रूप से प्रचलित थी, जो हमारे हिंदू धर्म की एक प्रमुख विशेषता है। इसके अलावा जल की पवित्रता, जल की पवित्रता भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि जल जिस तरह के स्नानागार हमें देखने को मिल रहे हैं सिंधु घाटी, हमने मोहनजोदड़ो के विशाल स्नानागार की बात की तो उससे पता चलता है कि सिंधुवासी जो थे जल की पवित्रता में विश्वास करते थे। इसके अलावा तत्व योग की परंपरा भी वहाँ प्रचलित थी। सबसे ज़्यादा जिसकी पूजा होती थी वो मातृ देवी की पूजा में सबसे सर्वाधिक मूर्तियाँ क्योंकि मातृ देवी की मिलती है, हालाँकि इसमें एक रूपता का अभाव है, लेकिन सर्वाधिक मूर्तियाँ हमें मातृ देवी की मिलती है। इससे पता चलता है कि सबसे सर्वाधिक पूजा किसकी होती थी, मातृ देवी की होती थी। इसके अलावा वृक्ष पूजा का भी हमें प्रचलन देखने को मिलता है। एक मोहर पर हमें देवता को दो पीपल के वृक्ष के मध्य दिखाया जाना इस बात को दिखाता है और इसे सात मानव आकृतियाँ उसे घेरे हुए हैं। इसके अलावा पशुपतिनाथ की पूजा की बात करें तो हड़प्पा से प्राप्त मोहर में पद्मासन पुरुष आकृति में बैठा हुआ, जिसकी अभी हमने बात की है, वो शिव का ही आदि रूप हम मान सकते हैं। इसके अलावा हाथी, बाघ, हिरण, भैंस, गेंडा आदि पशुओं की पूजा भी हमें देखने को मिलती है। इस जो सबसे प्रसिद्ध पशु था वो एक एक श्रृंगी पशु था, जिसे हम गेंडे से, जिसके एक सींग वाले गेंडे से जिसकी हम तुलना कर सकते हैं। इसके अलावा कुबड़दार जो बेल था उसका भी काफ़ी महत्व था सिंधुवासियों के लिए। बाघ और हाथी, इनकी भी पूजा हम, इनके भी अवशेष हम मोहरों पर देख सकते हैं। इसके अलावा बात करें यज्ञ की महत्ता की, तो कालीबंगा और लोथल में हमें कई अग्नि वेदिकाएँ मिली है, जिससे पता चलता है कि सिंधुवासी यज्ञ या यज्ञ के बारे में प्रचलित जानकारी रखते थे। तो इस प्रकार दोस्तों आज हमने सिंधु घाटी सभ्यता की तमाम विशेषताओं की दोनों वीडियो में हम मिलाकर बात कर चुके हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आपको पूरा वीडियो ढंग से समझ में आएगा और सिंधु घाटी सभ्यता के प्रश्न आपके मन में जितने भी थे वो आपके क्लियर हो चुके होंगे। अगले वीडियो में हम सिंधु घाटी सभ्यता के तमाम तरह के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा 11 में लेखा शास्त्र विषय में लेखांकन एक परिचय भाग दो व कक्षा 12 में इतिहास विषय में सिंधु घाटी सभ्यता। बच्चों, कल हम पढ़ेंगे कक्षा 11 में रसायन विज्ञान विषय में रसायन विज्ञान की कुछ मूल अवधारणाएँ भाग दो व तीन व कक्षा 12 में इंग्लिश ग्रामर विषय में short composition invitations part one.
बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है। बच्चों, आपको ये कार्यक्रम कैसा लगा अपना सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके मन में यदि कोई सुझाव आता है या किसी भी तरह की शंका हो तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है फीडबैक डॉट शिक्षा दर्शन दो शून्य दो एक at the rate Gmail dot com और डाका एड्रेस है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur, इकतीस तीस ज़ीरो एक।